हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब लोग आज हम लोग मौथ और गन पर सीखने वाले हैं बहुत ही प्यारा सौंग है अपना दिल तो आवारा तो इसमें बहुत अच्छी-अच्छी मौथ और गन की ट्यून पार्ट्स बजी हैं तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग है अपना दिल तो आवारा सौंग पहले मैं आपको बजा के दिखाता हूं उसके बाद फिर मैं आपको नोटिशन के हिसाब से सिखाओंगा तो सौंग फ्रेंड्स यह सौंग है तो चलिए शुरू करते हम लोग यह आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं फर्स्ट लाइन देखिए फर्स्ट लाइन सा से शुरू होगी नाइंध फ्रैड से सा मा मा पाधी देखिए सा में बाहर ब्रीच करना है नाइंध फ्रैड उसके बाद मा दो बार जो मा हैं वह हम लोगों का इंदर ब्रीच करना है तो क." あप सा मा म ihr उसके ए पाह पा जो है वह drieб्र ग्रीच करना है सा कि इसे चाहिए उसके बाद में भी बना रहना कि वनन इहां व्रौक भी एक हनौ में दो बार अंडर देखाएद मिलिए वी लिए मां में हमें बाहर बीद करना है और दा में हम लोगों को अंदर बीद करना है फ्रैटनमबर वा लिखे हुए है सा 9th fret पे है मां 12th fret पे है फ्रेट पे है और धा अफ डेख रहे हैं 14th fret है हम लोगा तो first line है उसके बाद हम चलते हैं इसकी सेकेंड लाइन पर सेकेंड लाइन देखिए आपकी स्क्रीन पर चेंज हो गई है उसके बाद है मा फिर उसके बाद हमें मा बजाना है 12 फ्रैट पर अंदर ब्रीट करना है उसके बाद पा देखिए 13 फ्रैट पर बजाना है बाहर ब्रीट करना ह मापा उसके बाद मागा रे मापा वही 12th fret पे है गा हम लोग का 11th fret पे बाहर बीद करना है देखिए कैसे पूरा देखिए मापा मागा रे रे 10th fret पे है हम लोगों को अंदर बीद करना है तो ये दोनों लाइने कैसे बजेंगी मैं आपको बजा के दिखाता हूं उसके बाद देखिए थर्ड लाइन है हम लोगों को गा से शुरू करने है गा हम लोगों का 11th fret में हम बाहर बीद करना है गा सार रे गामा गा में बाहर बीद 13th fret 11th fret सार रे गामा 9th fret पर बाहर बीद 1 самых हम लोग का 10th fret पर अंदर बीद करना है गा सार रे गामा तो जो गा है वो वही हम लोगों का 11th fret पर है बाहर बीद करना है तो गा सार रे गामा फिर से देखिए इसके बाद है पाधामा पागामा तो यह जो आप पाधामा पागामा देख रहे हैं यह स्पीट से बज़ेगा पाधामा पागामा पाजो है हम आ冷ो हो का 13 फ्रेट पर बाहर बीड़ धा 14 फ्रेट पर अधा में अंदर हमें ब्रीद करना है अधा के बाद हम लोगों को मां पर आना है मां 12 फ्रैट में हम लोगों अंदर ब्रीद करना है पिछ देखें इसके बाद फिर पा 13 फ्रैट पे बाहर ब्रीद करना है फिर गा बाहर ब्रीद करना है 11 फ्रैट पे उसके बाद मा 12 फ्रेट पे अंदर ब्रीट करना है तो कैसे बजाना है यह पाधामा पागामा देखें तो यह इसकी फोर्थ लाइन थी यह बाद चलते हैं इसके आगे ट्यून है त्यून में बजाना है आप देख रहे हैं मा पाधा पधा पाधा मां हम लोगन का 12 फ्रेट मा मा में हमें अंदर करना है यह पेड़ थेक्सप्रेट फ्रेट पर बाहर्ण के चैसे इलां टू अब भबा गर करना हैं उसके बद फिर पामा गार्व विमց सॉरी पामा में तके यह जिए फिर से देगें अ फिर से बादहें सा इसाषा थे नाइंट फ्रैट पर बाहर भीडिशेंट किना और रे हम लोग आज प्र्लों का इन डेट करना है फिर अगेंज सा 9th fret पे बाहर तो फर्स्ट लाइन इसकी ट्यून की कैसे बजी देखे उसके बाद है फिर इसकी अगली लाइन ट्यून की हम लोगों का 10th fret पे हैं अंदर ब्रीध करना है गा 13th fret 11th fret पे बाहर ब्रीध करना है मां 12th fret पे हैं अंदर ब्रीध करना है और 5 जो है वो इसका 13th fret पे बाहर ब्रीध करना है तो स्वरी उसके बाद जो आप देख रहे हैं एक नोट नी जिसके नीचे लाइन है यह कोमल नी है यह हम लोगों का बज़ेगा जहां हम दहा बजाते हैं 14th fret पे वहीं पर हमें इसको लीवर को scale changer बठन को हम लोगों को दवाना है slider को कैसे जहां दहा बजाते है 14th fret में वही slider को प्रेस करना है और अंदर ब्रीध करना है उसके बाद दहा है लीवर को छोड़ देंगे दहा वहीं बज़ेगा हुआ है तो है कि इसके बाद पा है 13th fret पे वाहर ब्रीध पा के बाद मा बजाना है हम लोगों का 12th fret पे अंदर ब्रीध करना तो कैसे बज़ी यह लाइंग तो मैं आपको एक बार पूरा यह song बजा के दिखाता हूं स्थाई से लेके जो इसके जो फर्स्ट पार्ट है ओअ जो सिर्वा से लेकर उडियों तक देखिए कैसे बजेगा कर तो तो फ्रेंड्स आप इसको करिए जहां आपको सौंज में आता है इस वीडियो को रिवाइंड करके सुनिए धीरे-धीरे करिए स्टार्टिक में थोड़ी सी मेहनत लगेगी करने में लेकिन आप बहुत अच्छा बजाने लगेंगे यह जो सौंग है इसका हाफ पार्ट हम लोग बात में करेंगे क्योंकि फिर बहुत ज्यादा हो जाएगा आप लोगों के लिए तो आप इतना बजाएए उसके बाद फिर